हेलो एवरीवन, मैं हूं अनीश और आप देख रहे हैं BHU पाठशाला। BHU पाठशाला पे मैं लेकर आता हूं लैंग्वेज का पेपर जो कि इंग्लिश है मेरा। BHU entrance 2021 में पूछे गए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और प्रीपोजिशन से कैसे क्वेश्चंस आते हैं वो सॉल्व करा रहा हूं मैं आज। और इससे पहले भी हमारे दो वीडियोज प्रीपोजिशन के रन कर रहे हैं, आप देखिएगा। और आप जुड़े हुए हैं उस प्लेटफॉर्म के साथ जो वर्षों से BHU entrance के लिए एक अच्छा मार्क्स देते आया है, अच्छा रिजल्ट देते आया है स्टूडेंट्स को। आइए ट्राई करते हैं और आप कोशिश करिएगा आंसर देने का कमेंट में, मैं पूरा टाइम दूंगा आपको। हम लोग हर एक कमेंट को देखते हैं, लेते हैं, कौन स्टूडेंट कितना मार्क्स पा रहा है ये भी देखते हैं और फिर उसके ऊपर उस तरह से ध्यान भी देते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा, we have a holiday dash Christmas. Next है, you must be back dash 5 o'clock. Third है, he came dash Monday. Four है, Rohan comes dash a poor family. आप आंसर देते रहिएगा 1 2 3 4 करके, हम आंसर में समझ जाएंगे। 1 का ए, आप 1 का एट इन, जो भी समझ में आए वो लिखिएगा। फिर 2 का जैसे करके होगा एट इन ऑफ, जो भी आपको लगे वो क्वेश्चन नंबर एंड आपका जो आंसर होगा वो वर्ड में टाइप करिएगा। Rohan comes dash a poor family, he bought the half girlfriend book dash high price. जब आप BHU आओगे तो आपको लगेगा कि लाइब्रेरी वगैरह में गया हूं और कहीं आपको ये बुक मिल गई हाफ गर्लफ्रेंड की, तो आप पढ़ना चाहेंगे। क्वेश्चन नंबर 6 है, you met me dash railway station. जब आप बनारस आओगे तो आपके जो ये वो हैं वो मिल जाएंगे रेलवे स्टेशन पे, एंड then आपकी जो है कहानी ये वाली शुरू हो जाएगी, है ना। हाँ, जीएफ वाली। पहले ये बुक, पहले आप रेलवे स्टेशन आओगे, फिर ये बुक पढ़ोगे, मिलने के बाद क्या क्या काम होता है, फिर पूरी पूरी ये जो जीएफ है वो बन जाएंगे आपके। ओके, the bike, हाँ, I borrowed money from you dash percent interest. फिर क्या होगा, बुक पढ़ोगे, रेलवे स्टेशन पे मिल जाएगा कोई ना कोई, घर आते होते या यूनिवर्सिटी आते जाते। फिर आप क्या करोगे, दोस्तों से कुछ उधार ले लोगे। And then the bike was running dash full speed. Bike वाइक ले लोगे उधार लेके, फिर कहाँ जाएगा भाई, बाइक फुल स्पीड में, है ना, पीछे होगा आपके। हाँ समझ गए होंगे, बड़े समझदार हो। ओके, सभी लोग नहीं है, कुछ लोग तो होंगे इस तरह के जो आएंगे तो मजे लेंगे। Potatoes sales हाँ, potatoes sells dash 10 rupees a kilo या किलोग्राम। अब क्या होगा, सारे पैसे तो यहाँ खर्च कर लोगे, तो रूम पे क्या लेके जाओगे भैया? पोटैटोज सूखी हुई। कुछ लोग तो जूस भी पियेंगे ना, जब इनके साथ रहते हो तो जूस भी पी लेते हो, जब अकेला रहते हो तो यही काम आते हैं। एक्सपीरियंस है हम लोग की यूनिवर्सिटी के 5-7 साल की। आओ आंसर दो भैया, बताइए पहला में क्या होगा, दूसरा में क्या होगा, तीसरा, ओके, फोर्थ, ओके, फिफ्थ। ये जीएफ वाली में क्या लगा दूं, जब कोई रेलवे स्टेशन पे मिलता है, यानी फिफ्थ में क्या लगाऊं, सिक्स्थ में, ओके। क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर, 8, 9, फटाफट करो। ओके, देखते हैं हम। कहता है we have a holiday dash Christmas. देखो यार ये बात कर रहे हैं ना, हम अगर यहाँ पे ऑन क्रिसमस लगा दें या एट क्रिसमस लगा दें, बताओ क्या होगा। ओके, क्या लगेगा वो बात मैं करता हूं। यहाँ पे फिलहाल एट क्रिसमस होगा, क्यों होगा ये बताता हूं मैं। मैं उन टीचरों में से नहीं हूं जो आंसर किया और बता के चला गया। आंसर क्यों होगा ये भी एक्सप्लेन करूंगा, आप बने रहिए मेरे साथ। एट इसलिए होगा, ये एक्सेप्शन है। वैसे तो point of time बोले तो जस्ट ये पॉइंट है ना, जो समय बता दिया निश्चित समय। पॉइंट ऑफ टाइम का मतलब होता है एक निश्चित समय, प्रॉपर टाइम। ओके, 5 o'clock तो 5 o'clock, यानी 5 बजे तो 5 बजे, 7 बजे तो 7 बजे। ओके, जब आप जाओगे ना पार्क वार्क, यहाँ पे मधुबन पार्क भी है BHU में, तो होगा आपका भी हेलो, हाँ चलो 5 बजे मिलता हूँ। 5:01 पे जाओगे तो डांट भी पड़ेगी। तो कुछ लोग तो 5 बजे से 5 मिनट पहले ही पहुंच जाएंगे। अब कौन पहुंच जाएंगे, किसके डर से डांट सुनेंगे, ये तो आप समझ ही गए होंगे, बड़े स्मार्ट हो। हाँ, अभी पानी वानी लगी हुई है मधुबन में, तो कोई जा नहीं रहा वहाँ पे पार्क में। ओके, तो ये देखो पॉइंट ऑफ टाइम के लिए, वैसे तो एट का यूज हम पॉइंट ऑफ टाइम के लिए करते हैं, जैसे 5 o'clock, 2 o'clock, okay, 7 o'clock, किसी भी खास टाइम के लिए। लेकिन यहाँ पे ये एक्सेप्शन है, ये भी ऑन क्रिसमस ही होना चाहिए। जैसे ऑन मंडे, ऑन ट्यूसडे होता है कि मंडे को मिलूंगा किसी डे के साथ, किसी भी डे के साथ या डेट के साथ। याद रखना भाई, किसी भी डे के साथ या डेट के साथ, DATE, date के साथ। डेट हमारा क्या होता है, 27 तारीख हो जाएंगे, डेट हो जाएंगे, है ना। फिर क्या हो जाएगा, 5 हो जाएगा, ये सब डेट है ना, 5 जनवरी, 27 फरवरी। एंड ये डे क्या हो जाता है हमारा, डे में हो जाता है ना संडे, मंडे, ये सब डे हो जाता है। इनके ठीक पहले क्या लगता है भैया? ऑन लगता है। इनके पहले ऑन लगता है, यानी इनको बताने के लिए जो प्रीपोजिशन यूज होता है ऑन होता है। लेकिन यहाँ पे एक्सेप्शन है, ध्यान रखना, कोई भी फेस्टिवल की बात होती है उसके लिए हम एट का यूज करते हैं, और वो क्यों करते हैं ये बताता हूँ। ये कह रहा कि होलीडे है, क्या है भाई? होलीडे है। यहाँ पे ऑन क्रिसमस भी कर सकते हैं, लेकिन ऑन क्रिसमस का मतलब होगा प्रॉपर क्रिसमस के दिन की बात कर रहे हो आप, उस दिन की बात कर रहे हो जो क्रिसमस के दिन हो। लेकिन ये बात किसकी हो रही है यहाँ पे? We have a holiday, हम लोगों को छुट्टी मिलेगा, छुट्टी होगा कब? At Christmas. Eight का यूज हम वहां भी करते हैं जिससे पता चलता है कि अराउंड का, अराउंड मतलब आसपास। तो ये कह रहा है हम लोगों को हॉलीडे मिलेगा क्रिसमस के आसपास, क्रिसमस के आसपास। एट न्यू ईयर कहने का मतलब ये होता है कि न्यू ईयर के आसपास, है ना, कहते हैं ना हम लोग घर चलेंगे at new year, we will go to home at new year, मतलब हम लोग नए साल को घर चलेंगे। नए साल का कहने का मतलब क्या है? 1 जनवरी तो होता नहीं है यार, एक दो दिन पहले ही जाओगे ना, तो आसपास, उसके पास का टाइम। जनरली हम इस चीज को, ड्यूरेशन को या फिर कहें कि पीरियड को बताने के लिए इन का यूज करते हैं। पीरियड इससे पहले इन वाले वीडियो में बहुत अच्छे से समझाया हूँ, यहाँ पे ज़्यादा टाइम हो जाएगा। तो पीरियड का मतलब होता है ना 5 दिन, 10 दिन, 6 दिन, 2 दिन, 1 घंटा, 4 घंटा, पता ही नहीं हो कि कितना देर में हो, प्रॉपर टाइम नहीं पता हो, बस 2 घंटा कह दिया। यानी इससे पहले वाली वीडियो बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हूँ, प्लीज देख लेना अगर कोई भी पॉइंट और पीरियड में प्रॉब्लम हो तो लंबा खींच जाएगी वीडियो यहाँ पे। तो ये है क्रिसमस का कहने का मतलब है क्रिसमस के आसपास का टाइम है, ये एक्सेप्शन है। बेसिकली एट का यूज पॉइंट ऑफ टाइम के लिए होता है, लेकिन कुछ अपवाद होते हैं ना, एक्सेप्शन होते हैं ना। देखोगे पूरी की पूरी फैमिली अच्छी होती है, लेकिन एक आध लोग ऐसे निकल जाते हैं ना जिनके कारण कहते हैं ना अपवाद है ये, उनके कारण पूरी फैमिली, हाँ वही बात जो एक आम अगर सड़ गई तो पूरी टोकरी खराब हो जाती, तो वो भी ये है, कंफ्यूज करता है, ध्यान रखिएगा। ओके, स्पेशल यूजेज कह सकते हैं इसको कि ये कहने का मतलब आसपास, न्यू ईयर कहने का मतलब न्यू ईयर के आसपास। नेक्स्ट है you must be back, तुम्हें जरूर से बैक होना है कब? 5 बाय लग जाएगा यहाँ पे। बाय का यूज कहाँ होता है वो देख लेते हैं। बाय का यूज हमारे एंड ऑफ टाइम के साथ होता है। किसके साथ होता है? End of time. ये कहना तुम्हें वापस आना होना है, लेकिन 5 o'clock तक की बात आ रही है, 5 बजे तक। कब तक भैया? 5 बजे तक। 5 बजे तक से मतलब है लास्ट 5 o'clock, जो 5 का होता है ना, ये 4:59 होता है ना, या फिर 5:00 होता है ना, इसकी बात कर रहा है। ये बाई लग गया यहाँ पे, इसका मतलब इसकी बात कर रहा है। ओके, ध्यान रखिएगा, बाई का यूज हम वहां करते हैं जब किसी टाइम या जो डेट है उसके लास्ट की बतानी हो। ओके, लास्ट एंड बताना हो, किसी चीज का एंड बताना हो तो बाई से इंडिकेट करते हैं। ओके, कि तुम्हें 5 बजे तक वापस आना है, बाय 5 o'clock। भैया तुम्हें 5 बजे तक आ ही जाना वापस। ओके, लास्ट टाइम है। नेक्स्ट है ही केम डैश मंडे। यहाँ पे देखो ये मंडे, ये कोई निश्चित दिन है, क्या है भाई, एक सर्टेन दिन है या निश्चित दिन है, निश्चित दिन है, क्या है, निश्चित डे है। एक निश्चित डे को मंडे, मंडे मतलब मंडे ही होता है, इसलिए ऑन लगेगा यहाँ पे। अभी हमने कहा कि डे और डेट्स के साथ ऑन लगता है, डे और डेट्स के साथ, यानी मंडे डे है, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे, तो ऑन लग जाएगा। ओके, क्लियर है यहाँ पे। निश्चित नहीं भी समझ में आए, याद रखना निश्चित का यूज हम एट के साथ भी करते हैं। निश्चित का यूज कोई जगह हो या कोई समय हो बताने के लिए एट के साथ करते हैं, किसी भी दिन के साथ या डेट के साथ, या मंडे होता या फिर 27 होता फरवरी, 27 फरवरी, तो भी ऑन लग जाता, क्योंकि ये डेट है, ये क्या है, डेट है और ये डे है, डेज और डेट के साथ हम ऑन लगाते हैं। I hope आप लोग समझ गए होंगे। नेक्स्ट है Rohan comes dash a poor family. ये क्वेश्चन पहले कराई गई है, इससे ही मिलता जुलता, और ये यूनिवर्सिटी में पूछे जाने वाले क्वेश्चन बैक टू बैक पूछते हैं। आपके सेंटेंसेज बदल जाते हैं, तरीका बदल जाता है पूछने का, लेकिन यूज नहीं बदलता है, यूज वही रहता है। Rohan comes dash a poor family. Okay, बहुत सारे लोगों ने अगर पहली वीडियो देखी होगी, यानी इससे पहली ऑफ की वीडियो, तो उन्हें समझ में आ जाएगा। यहाँ पे ऑफ लगेगा, क्यों लगेगा छोटा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ, इससे पहले वाली वीडियो में बहुत अच्छा से एक्सप्लेन किया हुआ है। कभी भी जो सोर्स होता है ना किसी चीज का, निकलने का, आने का जो जड़ होता है, सोर्स होता है ना, ओके, उसके लिए हम ऑफ का यूज करते हैं। ओके, फ्रॉम मत लगा देना कोई भी यहाँ पे। मतलब ये है कि अगर आपको सैलरी मिलती है बॉस के यहाँ से, तो बॉस आपका सोर्स हो गया। ओके, यहाँ पे ये इसके आने का जो सोर्स है वो क्या है भाई, पुअर फैमिली है। ये यहाँ से ओरिजिन है, ओरिजिन मीन्स क्या होता है, शुरुआत, निकलना, ओरिजिन। ये ओरिजिन या सोर्स जहां से जो आता हो, निकलता हो, उसके ठीक पहले क्या होता है, ऑफ का यूज होता है। नेक्स्ट है हमारा he bought the half girlfriend book dash high price. क्या लगा दूं, ओके, एट यूज होगा। क्या यूज होगा भाई, एट यूज होगा। क्यों यूज होगा, तो कभी भी ध्यान रखिएगा, कीमत बताने के लिए, कीमत बताने के लिए, प्राइस बताने के लिए, PRIC price बताने के लिए हम किसका यूज करते हैं, एट का यूज करते हैं। कीमत बताने के लिए भी किसका यूज करते हैं, एट का यूज करते हैं। यानी प्राइस बताना हो तो भी एट का यूज करते हैं। निश्चित समय या निश्चित जगह बताने के लिए भी एट का यूज करते हैं। आसपास की चीजें बताने के लिए भी एट का यूज करते हैं। आसपास से इन the sense ये वाला आसपास, अराउंड का मतलब एट क्रिसमस, क्रिसमस के आसपास, याद रखिएगा ये वाली।
ओके, नेक्स्ट है, ओके तो एट हो गया। नेक्स्ट है you met me dash railway station, at होगा यहाँ पे भी। इससे पहले हमारा दो वीडियो रन कर रहा है, एक इन का यूज है और एक ऑफ का यूज है। You met me at railway station इसलिए होगा क्योंकि तुम मुझे रेलवे स्टेशन के आसपास मिले थे। ओके, ये कहना हो क्या, रेलवे स्टेशन के आसपास ही मिले होंगे, ऐसा तो नहीं है कि एकदम रेलवे स्टेशन पे हो सकता है। रेलवे स्टेशन कई लोग क्या होते हैं, रेलवे स्टेशन के पार्किंग में मिल गए, रेलवे स्टेशन की जो वेटिंग हॉल है वहां पे मिल गए, रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म के बाहर मिल गए। ओके, इन the sense कि आपने जो मुझे मिला कहाँ मिला, रेलवे स्टेशन के आसपास। लेकिन ठीक इसी से पढ़े मैंने इन में पढ़ाया, वीडियो इन का है वो भी देखिएगा। जो भी कोई जहां रहता है उसके लिए इन का यूज करता है। He lives at her room, अगर ये कहते हैं तो वह उसके रूम के आसपास रहता है, यानी जो उसकी गर्लफ्रेंड है या बॉयफ्रेंड है उसके रूम के आसपास ही रहता है। अगर आपने ये कह दिया गलती से भी he lives in her room या his room, इसका मतलब ये हो जाएगा कि वो लड़का या वो लड़की उसी रूम में रहती है, उसी रूम में रहती है जिसमें वो रहते हैं, यानी दोनों एक ही रूम में रहते हैं। लेकिन आपने एट कह दिया तो इसका मतलब वो आसपास रहते हैं। हम सभी बहुत सारे होते हैं ना गर्ल्स हॉस्टल या वगैरह वगैरह के आसपास या अपनी गर्लफ्रेंड रिश्तेदारों के आसपास रहते हैं तो एट लगाएंगे। अगर ये कहना है कि एक ही घर में, एक ही कमरे में, एक ही फ्लैट में रहते हैं तो इन लगाएंगे, इसका मतलब है साथ में रहना, उसी जगह पे रहना। ओके, साथ इन the sense ये मत समझ लेना भैया कि विथ वाला साथ हो जाएगा। ओके, साथ इन the sense कि जिस जगह पे रह रहा हूँ, मेरा समझाने का मतलब ये, इन वाली वीडियो देख लेना, बहुत अच्छे से समझ आएगी। इन का यूज हम करते हैं जिस जगह रहते हैं उस जगह को बताने के लिए। इनटू भी बताऊंगा क्या यूज होता है इनटू का, पहले ये समझ लो। I borrowed money from you dash 2% interest. Okay, जब आप बाइक वाइक लेने आओगे ना यूनिवर्सिटी में तो थोड़ी दोस्तों से लेनी पड़ेगी, तो कई सारे दोस्त आपके कहेंगे कि नहीं यार मैं तो कहीं कॉमर्स वाले से मिल गए या इकोनॉमिक्स वाले से, तो वो तो पढ़े रहेंगे ना, कहेंगे बताओ कितने परसेंट चलेंगे, तो 2 पे मान जाए तो ठीक है, नहीं तो बढ़ा देना इसको। I borrowed money from you, ये भी ऐड लगेगा because कभी भी दर बताने के लिए, रेट बताने के लिए हम किसका यूज करते हैं, एट का यूज करते हैं। ध्यान रखिएगा, किसी चीज की रेट बताना हो, कितने परसेंट कितने, तो वो एट का यूज होता है। नेक्स्ट है हमारा the bike was running dash speed. अब बैठा लिए ना इनको, पीछे बैठा लोगे, कहाँ भी इनको बैठा लोगे तो आपकी बाइक की स्पीड यही होगी। हाँ हाँ होगी, अभी कितना भी कर लेना, साइकिल पे ही चलूंगा, पैदल ही चलूंगा, यूनिवर्सिटी के बस से चलूंगा, लेकिन इससे बिना तो मानोगे नहीं ना, बाइक के बिना, इसके बिना मानोगे नहीं, और इससे कम स्पीड रहेगी नहीं।
The bike was running at full speed होता है बेटा। देखो भैया, स्पीड बताने के लिए भी एट का यूज होता है और दर बताने के लिए भी, कीमत बताने के लिए भी एट का यूज होता है। कंफ्यूज नहीं होइएगा यूनिवर्सिटी में जब पेपर आएगा तो। Okay, at 2% interest rate. And next है potato sales dash 10 rupees a kilogram, यानी कितने रुपए किलो, ये भी रेट हो गया या प्राइस हो गया या दर हो गया। ओके, के दर से, के रेट में या किलो के हिसाब से, ये भी एट ही यूज होगा यहाँ पे। एट का बेसिकली क्या है तो ये वीडियो एट पे ही मैं बनाया हूँ और ये कुछ क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं और कुछ क्वेश्चंस जो आपको आसानी से समझ में आ जाए एट का यूज, इसलिए मैंने बनाया। साथ में बाई इन इसलिए भी लगाया कि थोड़ी सी आपको ये भी समझ में आए कि उसकी यूज कहाँ होती है थोड़ी सी इधर। हाँ दोस्तों, ये भी बता दूं मैं, इन और ऑफ की वीडियो रन कर रही है, प्लीज देखिएगा, इस वीडियो को भी शेयर कीजिएगा पहली वीडियो की तरह ही। बाकी लोग जो नहीं शेयर करते हैं वो भी करेंगे, और आप में से कई सारे लोग लाइक तो करते हैं पर शेयर नहीं, वीडियो वॉच तो करते हैं पर लाइक नहीं करते हैं, शेयर नहीं करते, तो प्लीज करिएगा। बहुत बहुत कोशिश करते हैं हम लोग कि आपके मार्क्स अच्छे आए, आपको अच्छे से अच्छे समझ में आए। ओके, देखते हैं इसके बाद का यूज। क्या बताइए, क्वेश्चन नंबर 10 है, he is dash work, she is dash BHU, she left college dash the age of 25, he got married dash 45, dash least comma dash most comma dash the worst, he was dash his worst last year, she was dash her best last year. बताइए क्या आंसर होगा, फटाफट कमेंट कीजिए, कमेंट में फटाफट विद इन अ मिनट जो भी जानते हो आप, नहीं आता है इन ऑन एट, जो भी आपको पता है, फॉर या जो भी, टू, जो भी प्रीपोजिशन आपको पता है, फ्रॉम, सारा लिख दो। कहते हैं ना something is better than nothing, कुछ नहीं करने से अच्छा है कि कुछ करो, अगर कुछ भी नहीं आता तो भी लिखो। एंड हिंदी अगर चाहते हो ना एग्जाम देना तब तो वीडियो जरूर देख लीजिएगा, बहुत आसान है यार। ओके, आइए देखते हैं क्या होगा आंसर। कमेंट में आप सभी आंसर जरूर करिएगा, जिनको जो भी आ रहा हो आंसर प्लीज आंसर जरूर कमेंट करिएगा। वीडियो देख रहे हैं तो आंसर जरूर कीजिएगा, इससे प्रैक्टिस बढ़ेगी आपकी। एंड जब आप गलत करके सही करते हो ना, या आप सही आंसर करते हो ना, तो इतना आपको डिलाइटफुल महसूस होता है, इतना खुशी होती है ना। या फिर आप गलत आंसर करके सही करते हो तो हमेशा के लिए बन जाती है। कभी कभी तो मैं किसी चीज़ की सही आंसर करते जाता हूँ, कोई गलत आंसर करता हूँ तो अब देखने जाता हूँ कि आंसर सही है, ओ मैंने गलत कर दी, पक्का वो आंसर हमेशा याद रहती है। यानी गलत आंसर करके सही देख लो कि मैंने ये गलत कर दिया तो याद हमेशा रहती है, और सही कर दिया तो खुशी भी हमेशा रहती है। दोनों ही अपने फायदे।
He is dash work, कभी भी जो कोई काम कर रहा हो या पढ़ाई कर रहा हो उसके पहले भी एट का यूज होता है। तो वह बता रहा है कि वह कहाँ है भैया, उस काम में, वह काम पर है, at work. Okay, in work नहीं करेंगे, काम में नहीं है। आप वर्क के पहले एट लगाइएगा, इस इन the sense कि वो कोई काम कर रहा है, काम पर है। काम बताने के लिए या स्टडीज बताने के लिए, पढ़ाई लिखाई की चीजें बताने के लिए। She is at BHU का मतलब है वो BHU में पढ़ाई कर रहा है या पढ़ाई कर रही है। ओके, क्या होगा, आप ही में से दोनों लोग एंट्रेंस देंगे, ये भी देंगे, ही भी और सी भी देंगे। ही वाले एंट्रेंस देने से पहले ही ग्रुप में कई सारे चैट करते हैं आप लोग, हेलो हाय कैसी हो मोना सोना, हाँ, और वो चले जाएंगे यहाँ पे, कई सारे लोग यहाँ पे चले जाएंगे, एट वर्क चले जाएंगे। लेकिन आपकी जो मोना सोना है ना वो आ जाएंगे यहाँ पे एट BHU। Okay, तो फिर आपसे कोई पूछेगा क्या हाल है तुम्हारी वाली का, तो क्या बोलोगे, she is at BHU, BHU में है, है ना, काम पे से तुम बताओगे कि वो कहाँ है भैया, BHU में है। और इनसे पूछा जाएगा कि बताओ कहाँ है, काम पे है, क्योंकि उनका एडमिशन नहीं हुआ था। बाय the way BHU पाठशाला सभी का एडमिशन दिलाएगी अगर आप कंटिन्यू है तो। देखो ये मजाक मस्ती समझाने के लिए होती है ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। She left college dash the age of 25। देखो कोई भी जो सब्जेक्ट है ना, ये सब्जेक्ट है या समथिंग या कुछ चीज हो, वो कोई काम करता है ना, किस एज में कर रहा है उसको बताने के लिए भी एट का यूज होता है। सब्जेक्ट किसी काम को किस एज में करता है इसको भी बताने के लिए हम क्या करते हैं, एट का यूज करते हैं। She left college at the age of 25, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो सब्जेक्ट है इसने कॉलेज को कब छोड़ा भैया, 25 के एज में छोड़ दिया। क्या किया, 25 के एज में कॉलेज को छोड़ दिया। He got married at 45। Okay, ये सब्जेक्ट ही काम करता है मैरिड होने का, शादी करने का, और कब करता है भैया, एट 45, क्योंकि जो भी काम करेगा ना तो इसकी जो एज है ना वो बताने से पहले हम एट का ही यूज करते हैं। क्लियर है? ओके, कुछ सुपरलेटिव डिग्री के वर्ड्स होते हैं जिनके पहले भी हम एट यूज करते हैं। जैसे लिस्ट आ जाएगा, किसी भी सेंटेंस में लगा हुआ रहेगा और ये लिस्ट रहेगा या the list रहेगा, तो ध्यान रखिएगा उसके पहले बिना हिंदी मीनिंग समझे एट लगाइएगा, टाइम सेव करिएगा। मोस्ट भी सुपरलेटिव डिग्री का एडजेक्टिव है, किसी भी सेंटेंस में आ जाए और ठीक ये मोस्ट लगाओ, the most लगाओ, कुछ भी ऐसा लगाओ और उसके पहले अगर एडजेक्टिव की प्रीपोजिशन की जरूरत होगी, ये सुपरलेटिव डिग्री की एडजेक्टिव है तो क्या आएगा, एट आएगा, ध्यान रखिएगा। The worst भी सुपरलेटिव डिग्री का एडजेक्टिव है, ये भी अपने पहले क्या लेगा, एट लेगा। जैसे क्वेश्चन बना हुआ, he was dash his worst last year. हाँ, कई सारे जो मेरे दोस्त होंगे, होते हैं, वो क्लास में हाय हेलो व्हाट्सएप चैट कर लेते हैं नीचे से टीचरों से छुपा के, वैसे तो मौका कम मिलेगा, लेकिन जब उनका कंडीशन आता है तो ये वाली न्यूज आती है, his last year कैसी condition, worst at last year. तो ये देखो यहाँ पे his worst, worst क्या है भैया, सुपरलेटिव डिग्री के एडजेक्टिव है, इसके ठीक पहले जो वर्ड यूज हो रहा है प्रीपोजिशन के लिए वो एट हो रहा है। वह लास्ट ईयर किस हाल में था, अपने बेकार वाले स्थिति में था। रिजल्ट जब नहीं आएगा सोना मोना के चक्कर में तो लोग यही कहेंगे, लेकिन सोना मोना आपके चक्कर में रहते हुए भी क्या नंबर लाती है, देखो she was dash her best last year, लोग उससे क्या कहेंगे, at her, she was at her best last year, because ये जो बेस्ट है ना आपका, ये भी सुपरलेटिव डिग्री का एडजेक्टिव है, इसके लिए जो यूज हो रहा है वो एट का यूज हो रहा है। ध्यान रखिएगा, कुछ सुपरलेटिव डिग्री के यूजेज हैं, उसके पहले भी एट का यूज होता है। बाकी जो समझाया है वीडियो को दोबारा देखिएगा, सोना मोना सबके साथ समझ लोगे। कुछ और शॉर्ट में फटाफट बताता हूँ। एट का यूज स्पेसिफिक टाइम के लिए, जैसे 5 o'clock, 7 o'clock, या स्पेसिफिकेशन बताने के लिए होता है, निश्चित बताने के लिए। एक अपवाद है जो मैंने बताया, एट क्रिसमस या एट हॉलीडे या एट होली या एट न्यू ईयर, कहने का मतलब है कि आसपास, ओके। बाकी तो ऑन he use होता है महीना के साथ या फिर महीना या डेट के साथ, ओके। तो एट का यूज स्पेसिफिक टाइम के साथ करते हैं, जैसे 5 o'clock, 7 o'clock, 9 o'clock, okay. Next है हमारा ऑन का यूज किसी भी डेज या डेट के साथ, जैसे ऑन मंडे, ऑन संडे या ऑन 25th, on 27। इसका मतलब ये हुआ कि वो डेट है, 27 तारीख, 27 जो डेट आती है, डेट होती है ना कैलेंडर में, वो वाली डेट। इनका यूज मंथ के पहले, ईयर के साथ, पीरियड के साथ, पीरियड ऑफ टाइम यानी month, in January, in February, in 1927, in 1925, पहले से वीडियो बनी हुई है, देखिएगा उसको। एंड पीरियड ऑफ टाइम, जहां एट का यूज हम पॉइंट ऑफ टाइम के लिए करते हैं, वो निश्चित समय, पॉइंट ऑफ टाइम का मतलब निश्चित समय, 5 o'clock का मतलब 5 o'clock, न थोड़ा आगे न थोड़ा पीछे। वही पीरियड का मतलब होता है, देख लीजिएगा इनकी वीडियो में, पीरियड का मतलब होता है लंबे समय के लिए, यानी निश्चित नहीं हो, 2 घंटे 4 घंटे, इसमें नहीं पता चलता है कि खास कौन से समय है। फिर बाई का एंड ऑफ टाइम, बाई से मैंने बताया एंड ऑफ टाइम का मतलब समय के लास्ट तक, तुम्हें 5 बजे तक आ जाना है, तक के सेंस में होता है, यानी कि जब 5 का आखिरी जो मिनट वाली सुई है ना, वो 5 के बाद 12 पे रहेगी तो तुम्हें आ ही जाना है। 12 से थोड़ी आगे होगी तो क्या हो जाएगा, 6 वाली में चली जाएगी, और तब तक टाइम आपका ओवर हो गया रहेगा, यानी एंड ऑफ the time के लिए बाय का यूज करते हैं। एंड कुछ और है, ऑन का यूज ऑन वैलेंटाइंस डे। देखो इसका मतलब है कि वैलेंटाइंस डे की बात हो रही है, ओके, ये डे के सेंस में हो रहा है। ऑन बर्थडे, बर्थडे पे आना है। On Christmas eve, Christmas eve का मतलब है क्रिसमस के ही दिन। ऑन का मतलब है खास दिन, खास दिन के लिए यूज होगा, लेकिन एक अपवाद है, हॉलीडे लगा हुआ है जो पहले क्वेश्चन में बात किया हूं। ऑन क्रिसमस के जगह पे एट क्रिसमस लगा है, इसका मतलब है आसपास। एट न्यू ईयर का मतलब है न्यू ईयर के आसपास। तो thank you so much, video को शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, लाइक कीजिएगा एंड बने रहिएगा BHU पाठशाला के साथ।